जैपुर के M.J.D. स्कूल में People for the Ethical Treatment of Animals इंडिया की योर से कायूजन किया गया जिसमें रोबोटिक हतीनी से विध्यारतियों को रूबुरू कराया गया अकारिकरा में रोबोटिक हतीनी एली बिल्कूल असली हाथी के तरह अपनी आखे जबकाते हुए अपने कान फरपड़ाते हुए बच्चों को असली हातीयों की कहानी सुनाई फ्लिम अभिनेत्री दिया मर्जा ने हतीनी एली के किरदार को अपनी आवाज दी है प्रिंसिपल अर्चिना मनकोटिया ने कहा कि हमारी स्कूल के सभी छात्र एली नामक यांट्रिक हतीनी से मिलने के लिए बहुत थी उचसाहित नजार आए वहीं पीटा इडिया की सीनियर एजुकेशन कॉडिनेटर मिनाक्षी नारंग ने कहा कि एली ने बच्चों को समझाया कि अन्य प्रजातियों के सजीव प्राणियों को भी एक शांती पूर्ण जीवन बिताने का पूरा हग है अधूर्ण आए नजार की सिवाष्टर के सब्सक्त प्राणियों की सब्सक्राइब ने बच्टाइब आए लिए अच्टाइब एक शब प्राणियों के लिए ने में।